सेव मंडियों में बागवानों से ठगी का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है सेव मंडियों में आर्टी मोका देख तोली के नीचे हाथ रखकर खरीदार से सेव के दाम तै कर रहे हैं कई बागवानों को आर्टीयों ने थमाए हैं फर्जी चेक सरकारी अजंसी एपीमसी ने अब तक कई आर्टियों को दंडित किया है फिर भी आर्टि बाज नहीं आई है सेव सीजन के दोरान हिमाचल के उपरी हिस्तों में सेव खरीत के लिए सड़क के साथ जगा जगा स्टॉल लग जाते हैं इस दोरान कई सेव आर्टि बागवानों को चूना लगा रहे हैं सेव मंडियों में आर्टियों और सेव खरीदार लादन्यों की जुगलबंदी के चलते अवैद रूप से तौलिय के नीचे हाथ रखकर बोली लगाने का करम अब भी बद्सतूर जारी है हलांकि सरकार इस तरपर ऐसे गत्विदियों पर अंकुष लगाने के प्रयास लगातार जारी है एपी एमसी की और से तौलिय के नीचे हाथ रखकर सेव की बोली लगाने बालों और कारोबार कम दिखाकर सरकार को कम डेक्स देने बालों को दंड़िट भी किया गया है बाबजूत इसके बागवानों से लूट अब भी जारी है बागवानों को आरती सेव लेने के बाद चक थमा रहे हैं लेकिन जब बागवान बेंक पहुंच रहे हैं तो कई चक फरजी पाए गए हैं ऐसे में सेव बिशने के बाद पैसों के लिए बागवान दरदर की ठोक हुआ है तो मंडियों के ये हाल है जो तोलियों के नीचे जो हमको चूना लगा रहे हैं सरकार जो है उस पर एक्शन नहीं ले रही है हमें कोई मालूम नहीं है वो अंदर उंगलियां कौन-कौन सी पकड़ते क्या-क्या उनके रिसाइड है जिस तरह के दाम हमको मिलने जो परसेंट और इधर भी तो हम चाहते हैं कि भागवानों का सोशल नहीं हो सरकार इस पर ध्यान दें जो हमारी भागवानों की समस्या है उसको अमल में लाएं ये नहीं कि भी केकसू सबजी मंडी के परवारी मनहोरलान ने बताया कि उनका प्यास है कि वागवानों को सेव का सही दाम मिले उन्होंने बताया कि एपी एमसी की और से तॉलिये के नीचे बोली लगाने वाले आरतियों को मार्केट शुलक कम दरशाने बालों को जुर्माना लगाया गया है आरतियों को चेतावनी पत्र भी बालबार दिये जा रहे हैं मंदी शुलक बिगड़ा उनको उसके बारे में लिका है किराय के बारे में भी दे दिया है और माल के नीचे जिन आग्ठियों ने इन दौबा नीचे काम किया था उनको 25-25,000 पर दौदू के प्रिटिवाज लगा दी गई घर दे में जो जो दौदू आति थे उन्होंने कम कि अंदर शाया था इसमें काफ़ जो में विक्री का उनको दॉसर सोजार पर कि नेड़ी लगाई गी यह बाकी मेरा प्रियास रहेगी कि में जादर सजादा यहां पर अच्छा काम कराऊं और इन